Chapter 17। आप कहाँ हैं और कहाँ होना चाहते हैं? आपने आजकल वाहनों में उपलब्ध ग्लोबल पोजीशनिंग नेविगेशन सिस्टम देखा है। आपके वाहन की छत पर लगा एंटीना आकाश में मौजूद सैटेलाइट को सिग्नल भेजता है, जिससे उसे आपकी मौजूदा स्थिति ज्ञात होती है। एक बार जब आप कीपैड द्वारा अपना इच्छित गंतव्य दर्ज कर देते हैं तो कंप्यूटर आप जहां हैं वहां से लेकर आप जहां जाना चाहते हैं वहां तक के मार्ग की गणना कर लेता है। मॉनिटर पर आपकी कितनी दूरी तय करनी है और इसके लिए सबसे अच्छे मार्ग संबंधी जानकारी प्रदर्शित हो जाती है। और जब आप चलते हैं तो यह प्रणाली आपको विशिष्ट निर्देश देती है, बोलकर या लिखित शब्दों के द्वारा, से आप अपने नए गंतव्य तक पहुंच सकें। यह मार्ग निर्देशन प्रणाली कभी नहीं पूछती आप कहाँ थे, यह कभी नहीं पूछती आप वहाँ इतने समय तक क्यों रहे। इसका केवल एक ही मिशन होता है कि आप जहाँ हैं वहाँ से आप जहाँ जाना चाहते हैं वहाँ पहुँचने में आपकी सहायता करना। आपकी भावनाएं आपको ऐसे ही मार्गदर्शन प्रणाली प्रदान करती हैं। उनका मुख्य कार्य भी आप जहाँ हैं वहाँ से जहाँ आप जाना चाहते हैं वहाँ तक की यात्रा में आपकी सहायता करना है। आपका यह जानना बहुत महत्वपूर्ण है कि किसी रिश्ते में आप कहाँ खड़े हैं और अपनी इच्छित वस्तु के प्रभावी ढंग से निकट जाने के लिए आपको कहाँ पर जाना होगा। यदि आप अपनी यात्रा में स्वदेशी निर्णय लेना चाहते हैं तो आप कहाँ हैं और कहाँ जाना चाहते हैं, इन दोनों का बोध होना आवश्यक है। अपने भौतिक परिवेश में आप कई प्रकार के प्रभावों से घिरे हुए हैं। अक्सर दूसरे लोग आपसे अलग तरह से व्यवहार करने को कहते हैं और जोर देते हैं जिससे उनके अनुभवों पर सकारात्मक प्रभाव पड़ सके। आप दूसरों द्वारा आप पर लागू कानूनों, नियमों एवं उम्मीदों से पिघल जाते हैं और लगभग हर व्यक्ति की इस मामले में अपनी राय होती है कि आपको किस प्रकार का व्यवहार करना चाहिए। लेकिन जब आप जहाँ पर हैं वहाँ से जहाँ पहुँचना चाहते हैं के बीच मार्गदर्शन हेतु इस प्रकार के बाहरी प्रभावों का उपयोग करेंगे तो आपके लिए पटरी पर रहना संभव नहीं होगा। आपको अक्सर इस तरह से खींच लिया जाता है और दूसरों को खुश करने के प्रयास में, जिसका सिर्फ एक ही परिणाम होता है कि आप चाहे जितना भी प्रयास करें आप निरंतर अपनी रुचिकर दिशा में नहीं बढ़ सकते। इस तरह न आप उन्हें खुश कर पाएंगे न ही खुद खुश रह सकेंगे। चूँकि आप अपनी इतनी सारी दिशाओं में खींचे जा रहे होंगे, इस प्रक्रिया में वह मार्ग खो जाता है जो आपकी इच्छित दिशा में जाता है। आपका दिया सबसे महानतम उपहार आपका आनंद है। आप किसी दूसरे को जो सबसे महानतम उपहार दे सकते हैं वह आपका अपना आनंद है, क्योंकि जब आप प्रसन्नता, आनंद या प्रशंसा के भाव में होते हैं तब आप विशुद्ध और सकारात्मक स्रोत ऊर्जा की धारा के साथ पूर्णतः संपर्कित होते हैं, जो आपका वास्तविक स्वरूप है। और जब आप संपर्क की उस स्थिति में होते हैं, आपने अपना ध्यान जिस भी वस्तु पर केंद्रित किया होगा उसे आपके ध्यान से लाभ होगा। कोई भी आपको उनके लिए ऐसी चीज़ करने के लिए नहीं कहेगा जिससे उनके काम बन सकें, क्योंकि उन सब की उस कल्याण धारा तक वैसी ही पहुंच है जैसी आपकी है। दूसरे लोग, जो इस धारा तक अपनी पहुंच के बारे में नहीं जानते, अक्सर अपने आप को अच्छा महसूस करने वाली स्थिति में न रख पाने के कारण दुख उठाते हैं। वह आपसे इस तरह व्यवहार करने को कहते हैं जिससे उनके अनुसार उन्हें बेहतर महसूस हो सकता है, लेकिन इस तरह वे आपको असुविधाजनक स्थिति में डाल देते हैं क्योंकि वे अपने आनंद के लिए आपको जिम्मेदार ठहराने का प्रयास करते हैं और साथ ही अपने को भी गुलामी की स्थिति में ले आते हैं क्योंकि वे दूसरों के व्यवहार को नियंत्रित नहीं कर पाते और यदि वह नियंत्रण उनके आनंद के लिए आवश्यक है तो वे सचमुच मुसीबत में हैं। आपकी खुशी दूसरे क्या करते हैं इस पर निर्भर नहीं। आपकी खुशी दूसरे क्या करते हैं इस पर नहीं, बल्कि केवल आपके अपने काल्पनिक संतुलन पर निर्भर है और दूसरे की खुशियां आप पर नहीं, बल्कि उनके अपने काल्पनिक संतुलन पर निर्भर है। किसी भी क्षण व्यक्ति कैसा महसूस करता है यह सिर्फ अपने ऊर्जाओं के मिश्रण से अनुभूत होता है। आप जैसा महसूस करते हैं वह सिर्फ स्पष्ट रूप से और हमेशा इस बात का सूचक है कि आपकी इच्छाओं और काल्पनिक प्रस्तावों के बीच काल्पनिक संतुलन कैसा है, जिसे अपनी अनुकूल अवस्थिति में आपने आरंभ किया है। पूरे ब्रह्मांड में किसी और के लिए भी इसे समझने से अधिक महत्वपूर्ण और कुछ नहीं है कि किस तरह उसके द्वारा प्रस्तावित कंपनों का तालमेल उसकी इच्छाओं के कंपन से है। और आप जैसा महसूस करते हैं यह इस बात का सूचक है कि आप स्रोत के साथ अपने संबंधों को स्वीकार कर रहे हैं या नहीं। प्रत्येक अच्छा एहसास, प्रत्येक सकारात्मक सृजन आपकी संपूर्ण समृद्धि, स्पष्टता, स्वास्थ्य, जीवन शक्ति और कल्याण और वे सभी चीज़ें जिन्हें आप अच्छा मानते हैं, इस पर निर्भर है कि वर्तमान में आप कैसा महसूस कर रहे हैं तथा इस अनुभूति कंपनों से आपके वास्तविक स्वरूप और आप वास्तव में क्या चाहते हैं के बीच कैसा रिश्ता होना चाहिए। प्रत्येक विचार आपको सैन डिएगो के निकट लाएगा या दूर करेगा। जितना आसान आपके लिए फिनिक्स से सैन डिएगो की सफल यात्रा का विचार करना है, आपके लिए वित्तीय असुरक्षा से वित्तीय सुरक्षा, बीमारी से स्वास्थ्य, भ्रम से स्पष्टता तक की सफल यात्रा करना भी उतना ही आसान है। फिनिक्स से सैन डिएगो की अपनी यात्रा के दौरान अधिक चीज़ें अज्ञात नहीं हैं क्योंकि आप दोनों शहरों के बीच की दूरी जानते हैं। आप जानते हैं कि आप मार्ग पर कहाँ हैं। आप यह भी जानते हैं कि गलत दिशा में यात्रा करने का आपकी सफलता के लिए क्या अर्थ है। एक बार जब आप भावात्मक मार्गदर्शन प्रणाली को समझ लेते हैं तो आप इस बात को लेकर कभी भ्रमित नहीं होंगे कि एक रिश्ते में आप कहाँ पर हैं और आप कहाँ पहुँचना चाहते हैं। साथ ही अपने प्रत्येक प्रस्तावित विचार से आपको यह भी एहसास होगा कि आप अपने इच्छित परिणाम के निकट जा रहे हैं या दूर हो रहे हैं। यदि आपने किसी दूसरे प्रभाव को अपना मार्गदर्शक स्रोत बनाया तो आप यह रास्ता भूलकर पटरी से उतर सकते हैं क्योंकि कोई और व्यक्ति आप जहाँ हैं और आप जहां जाना चाहते हैं के बीच की दूरी को उस तरह से नहीं समझ सकता जैसे आप समझ सकते हैं। आपकी इच्छा को विशुद्ध रूप से न समझने के बावजूद वे निरंतर अपनी इच्छाओं को मिश्रित करते रहेंगे। इसीलिए जब आप अपनी अनुभूतियों पर ध्यान केंद्रित करेंगे तभी आप को स्थिरतापूर्वक अपने लक्ष्य की ओर ले जा सकेंगे। इसे न कहने का मतलब हाँ क्यों हो जाता है? आपके काल्पनिक ब्रह्मांड का आधार आकर्षण का नियम है। इसका अर्थ हुआ कि आपका ब्रह्मांड समावेशन के लिए है। जब आप किसी ऐसी चीज़ पर ध्यान केंद्रित करते हैं जो आपको चाहिए और इसके लिए हाँ कहते हैं तो आप इसे अपने कंपन में शामिल कर लेते हैं। लेकिन जब आप किसी ऐसी चीज़ को देखते हैं जिसे आप नहीं चाहते हैं, इसके लिए न कहते हैं, तब भी आप उसे अपने कंपन में शामिल कर लेते हैं। जब आप इस पर कोई ध्यान नहीं देते तब आप इसे शामिल भी नहीं करते हैं। लेकिन क्या आप किसी भी ऐसी चीज़ से अलग नहीं हो सकते जिस पर आपने ध्यान दिया हो, क्योंकि आपका इस बात पर ध्यान देना इसे अपने कंपन में शामिल कर देता है। ऐसा निरपवाद रूप से हर बार ही होता है।